नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। देखिए, बिहार में कोरोना का संक्रमण अब बढ़ने लगा है। ये बातें हम रोज कहते हैं, लेकिन इस रोज के कहने के पीछे भी एक कारण है। कारण ये है कि हर रोज जो नए आंकड़े सामने आ रहे हैं उसमें नंबर बढ़ते जा रहे हैं, जिसमें राजधानी पटना की स्थिति काफी गंभीर बताई जा रही है। जिस प्रकार से कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है, उसके हिसाब से पटना की स्थिति जो है वो फिलहाल सबसे गंभीर है। मंगलवार तक के अगर रिपोर्ट की बात कर लें तो बिहार के उनतीस जिलों का हाल हम आपको बताने जा रहे हैं। इसके साथ ही ये भी बताएंगे कि इन उनतीस जिलों में कितने मरीज पाए गए हैं और खास तौर पर पटना की बात जरूर करेंगे, क्योंकि पटना में एक बार फिर से सबसे ज्यादा संक्रमित मरीज पाए गए हैं। बिहार में कोरोना वायरस का आंकड़ा बढ़ने लगा है। हर दिन बढ़ते जा रहे नए आंकड़ों ने फिर से डर पैदा कर दिया है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मंगलवार का आंकड़ा जारी कर दिया गया है। उनतीस जिलों में कोरोना वायरस के 111 पॉजिटिव केस मिले हैं। ये सोमवार की तुलना में काफी अधिक है। इसके एक दिन पहले बिहार के तेईस जिलों में नब्बे केस मिले थे। डराने वाला आंकड़ा राजधानी का भी है। पिछले दो दिनों से पटना कोरोना वायरस के नए मामलों के मिलने में टॉप पर है। कल पटना में तैंतालीस केस पॉजिटिव आए थे, जबकि मंगलवार को ये बढ़कर पचास हो गए। पटना की बात करें तो यहाँ पर 50 कोरोना संक्रमित मरीज एक बार फिर से पाए गए हैं, तो वहीं बेगूसराय में आठ मरीज मिले हैं। भागलपुर में सात, भोजपुर में छह, रोहतास में चार, गोपालगंज और किशनगंज में तीन तीन मरीज पाए गए हैं। औरंगाबाद, गया, मधुबनी, नालंदा में दो दो मरीज मिले हैं, जबकि बांका, बक्सर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, जहानाबाद, कटिहार, लखीसराय, मुंगेर, मुजफ्फरपुर, नवादा, सहरसा, समस्तीपुर, सारण, शिवहर, सिवान, सुपौल, वैशाली में एक एक मरीज मिले हैं। राज्य सरकार अपनी तरफ से लगातार लोगों के बीच टेस्टिंग बढ़ाने की कवायद में जुटी है। पहले की तरह अब फिर से अस्पतालों में इलाज को लेकर तमाम तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। बेडों की संख्या फिर से बढ़ाई जा रही है। कोरोना को लेकर इंजेक्शन भी सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में दिए जा रहे हैं। हर दिन काफी सारे लोग इंजेक्शन ले भी रहे हैं, मगर इस वायरस का दूसरा फेज तेजी से अपने पांव फैलाता हुआ नजर आ रहा है। राज्य के दूसरे जिलों में भी नए मामले सामने आते नजर आ रहे हैं। मंगलवार को पटना में कुल दो हज़ार नौ सौ एक टेस्ट हुए। इनमें से एक हज़ार नौ सौ तैंतीस आरटीपीसीआर, नौ सौ इकसठ एंटीजन और सात ट्रूनेट टेस्ट शामिल हैं। तो कुल मिलाकर जो मरीज नहीं मिल रहे थे, कुछ महीनों की अगर हम बात कर लें, पंद्रह दिन एक महीने पहले अगर चले जाते हैं, जो बीच का समय है, कोरोना वायरस जब अपने शबाब पर था, पूरे तरह से हावी था लोगों पर, उसके और आज के समय के बीच की अगर हम बात कर लेते हैं तो थोड़ी सी राहत जरूर मिली थी, मरीज मिलना नहीं के बराबर हो गए थे। लेकिन एक बार फिर से बिहार की राजधानी पटना में भी मरीज मिलने लगे हैं और यही वजह है कि एक बार फिर से डर का माहौल पैदा हो रहा है। राजधानी पटना के लोगों को सबसे ज्यादा डरने की जरूरत इसलिए है क्योंकि यहाँ पर सबसे अधिक संख्या में हर रोज का आंकड़ा जो है वो सामने आ रहा है। नतीजा ये है कि एक बार फिर से मंगलवार तक के अगर आंकड़े की हम बात कर लेते हैं तो यहाँ एक बार फिर से पचास मरीज पाए गए हैं, जो कि चिंता का विषय बन गया है। आप बने रहें live cities के साथ, तमाम खबरें आपको देंगे, लेकिन उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, इसके अलावा Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।